नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं पांच सबसे अच्छी सोरायसिस की दवा के बारे में। सोरायसिस मतलब कि ऐसी मेडिकल कंडीशन कि जिसके अंदर त्वचा के ऊपर लाल धब्बे देखने को मिलते हैं या फिर वहाँ पे पपड़ी बन जाती है। कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं, इस तरह से स्किन के जो लेयर्स है वहाँ पे जो है वो पपड़ी देखने को मिलते हैं या फिर वहाँ पे लाल धब्बे बन जाते हैं। यहाँ पे आप देखो कि स्काल्प में भी सोरायसिस जो है वो डेवलप हो सकता है कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि बालों की जो ग्रोथ है उसके नीचे का ये भाग देखो यहाँ पे या फिर ये वाली जगह पे, तो वहाँ पे भी जो स्किन के ऊपर जो इन्फेक्शन हुआ है कि जिसको हम सोराइसिस कह सकते हैं। फिर यहाँ पे इस तरह से जो पपड़ी देखने को मिलती है और स्किन के ऊपर जो है वो रेडनेस जैसा देखने को मिलता है। फिर इस तरह से धीरे धीरे स्टार्टिंग के फेजेस में जो है वो डेवलप होने लगता है और धीरे धीरे वो इस तरह से जो है वो उस जगह पे बन जाता है। तो ऐसी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए कौन सी पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ हैं उसकी हम आज के लेक्चर के अंदर स्टडी करेंगे। तो ऐसे ही समझो कि आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। कि मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पर या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं सोराइसिस के बारे में। तो सोराइसिस मतलब कि एक स्किन इन्फेक्शन के तौर पे हम उसको कह सकते हैं। एक टाइप की स्किन डिसीज है कि जिसके अंदर आपकी त्वचा के ऊपर जो वो लाल धब्बे बनते हैं और एक पपड़ी सा वहाँ पे देखने को मिलता है कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं तो यहाँ पे आप देखो कि इस तरह से एक जैसे स्किन के ऊपर पपड़ी बनती है ऐसा जो है वो देखने को मिलता है और वहाँ पे जो है वो पेशेंट को काफ़ी इचिंग जैसा फील होता है, स्किन वहाँ की जो है वो ड्राई हो जाती है। और दूसरी कंडीशंस में हम देखें तो ये एक प्रॉब्लम होने का एक रीज़न ये होता है कि इम्यून सिस्टम के अंदर कोई प्रॉब्लम हुआ है, आपकी इम्यूनिटी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो भी ये बीमारी जो है वो हो सकती है। तो त्वचा के ऊपर लाल धब्बा या फिर पपड़ी जो बनना, इसको एक सोराइसिस का प्राइमरी सिम्टम जो है वो माना जाता है। तो उसके रीज़न हम देखें तो पहला रीज़न है कि इम्यून सिस्टम रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, सेकंड स्किन के ऊपर इन्फेक्शन हुआ है, तीसरा रीज़न देखें तो एक वेदर भी एक रीज़न बनता है कि ऐसा वेदर, ऐसा हवामान की जो काफ़ी ज़्यादा ड्राई रहता है या फिर काफ़ी ठंडा मौसम है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि स्किन जो है वो आपकी ड्राई होने लगती है और अगर कोई पर्सन स्किन की अच्छे से केयर नहीं करता तो वो आगे जाके सोराइसिस के रूप में जो है वो हो सकती है। फिर सीवियर सनबर्न मतलब कि आपकी त्वचा जो है वो सूर्य प्रकाश के कारण जो है वो जल जाती है और वो सीवियर कंडीशन उसकी बन जाती है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर स्ट्रेस के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये कुछ ऐसे रीजंस है कि जिसके कारण सोराइसिस होता है। फिर उसके सिम्टम्स हम देखें तो सबसे पहले पेशेंट को जो है वो ईचिंग होती है वहाँ पे।
सेकंड, रेडनेस हो जाती है कि यहाँ पे आप देखो कि जो पेशेंट है उसको इचिंग का जो है वो मन होता है, वहाँ पे खुजली करने का मन होता है। फिर जो स्किन है वो इस तरह से रेड जो है वो देखने को मिलती है। रेडनेस आप देख सकते हैं कि ये वाला भाग अभी नॉर्मल है और उसके कंपेयर में ये वाली साइड आप देखो तो वो लाल हो चुकी है। ड्राइनेस देखने को मिलती है स्किन के ऊपर और उसी के कारण वहाँ से जो है वो पपड़ी बन जाती है और वो धीरे धीरे निकलने लगती है कि जिसको हम क्रस्टिंग कहते हैं। और स्केलिंग होने लगता है स्किन का, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलती है, मतलब कि सूजन देखने को मिलती है और ये सब कॉम्बिनेशन होने के कारण पेशेंट जो है वो काफ़ी डिस्कम्फर्ट महसूस करता है। तो अब बात आती है उसके डायग्नोसिस की। तो पता कैसे चलेगा कि ये कोई नॉर्मल स्किन इन्फेक्शन है या फिर सोराइसिस है? तो उसके लिए एक टेस्ट किया जाता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं और नाम लिखा है बायोप्सी। तो बायोप्सी खासकर की जाती है डायग्नोसिस के लिए कि जिससे पता चलता है कि सोराइसिस है या फिर कोई दूसरी स्किन इन्फेक्शन की बीमारी है। तो अब जानते हैं उसके लिए पांच सबसे बेस्ट दवाई है। तो सबसे पहला ऑप्शन रहता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे बनता है कैल्सीट्रायोल के ऑइंटमेंट का, तीसरा ऑप्शन है कैल्सीन्यूरिन इनहिबिटर्स जो ड्रग आती है वो, चौथा ऑप्शन है टाजारोटिन का और पांचवा ऑप्शन बनता है एंथ्रालिन का। तो शुरू करते हैं पहले ऑप्शन से कि जो है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के अंदर हाइड्रोकॉर्टिसोन एसीटेट के जो क्रीम्स आते हैं वो पेशेंट डायरेक्टली अप्लाई कर सकता है कि यहाँ पे जो हम एक क्रीम देख रहे हैं तो ये जो क्रीम है वो डायरेक्टली यहाँ पे जो सोराइसिस के जो प्रॉब्लम है तो डायरेक्टली पेशेंट वहाँ पे जो है वो दिन में तीन बार या फिर दिन में दो बार जो है वहाँ पे अप्लाई कर सकता है। दूसरा ऑप्शन है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के अंदर ही, वो है ट्राइएम्सिनोलोन के ऑइंटमेंट के जो 0.5 परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में अवेलेबल होता है। तो ये भी सेम जैसे हाइड्रोकॉर्टिसोन आप अप्लाई करते हैं उसी तरह से सेम ये भी अप्लाई कर सकते हैं कि ये भी एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग है। तीसरा ऑप्शन बनता है क्लोबेटासोल का कि ये भी एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। तो यह कॉर्टिकोस्टेरॉइड में पेशेंट के पास तीन ऑप्शन रहते हैं सोराइसिस के अंदर, या फिर कॉम्बिनेशन मेडिकेशंस भी अवेलेबल रहते हैं कि यहाँ पे जो क्लोबेटासोल जो है वो कॉम्बिनेशन में सैलिसिलिक एसिड के साथ भी अवेलेबल होता है। दूसरा ऑप्शन जो हमने बात की वो है कैल्सिट्रायल का ऑइंटमेंट। तो यहाँ पे एक सॉर्वेट ऑइंटमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल उसके मैन्युफैक्चर है कि जिसके अंदर कैल्सिट्रायल मतलब कि जिसको हम विटामिन डी थ्री कहते हैं तो वो उसके अंदर जो वो प्रेजेंट है और उसकी मात्रा हम देखें तो थ्री माइक्रोग्राम जितना वो प्रेजेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थ्री माइक्रोग्राम लिखा हुआ है और मतलब कि कैल्सीट्रायल उसके अंदर थ्री माइक्रोग्राम जितना जो है वो प्रेजेंट है।
और इसका कॉम्बिनेशन भी है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के साथ, जैसे कि क्लोबेटासोल के साथ कॉम्बिनेशन में कैल्सिट्रायल भी अवेलेबल होता है कि ये सॉर्वेट सी करके जो ऑइंटमेंट है वो उसके भी मैन्युफैक्चर सेम है ग्लैनमार्क फार्मास्यूटिकल। तो कैल्सीट्रायल तो सेम है थ्री माइक्रोग्राम जितना, पर साथ में क्लोबेटासोल उसके साथ 0.5 मिलीग्राम जितना रहता है और ये खासकर 20 मिलीग्राम 20 ग्राम जितनी ये क्रीम जो है वो अवेलेबल होती है मार्केट के अंदर कि जो डायरेक्टली पेशेंट जो है वो उसको लगा सकता है। तीसरा ऑप्शन है कैल्सीन्यूरिन इनहिबिटर्स का सोराइसिस के लिए। तो उसके अंदर एक ड्रग है वो है टैक्रोलिमुस करके, कि जिसके 0.1 परसेंट का यहाँ पे हम फॉर्मुलेशन देख सकते हैं ऑइंटमेंट कि टैक्रोज फॉर्ट करके ये ऑइंटमेंट है कि जिसके अंदर टैक्रोलिमुस जो है वो 0.1 परसेंट है और उसके भी मैन्युफैक्चर है ग्लैनमार्क और खासकर 10 ग्राम की ये ऑइंटमेंट अवेलेबल होती है। उसमें दूसरा जो ऑप्शन है वो है पाइमेक्रोलिमुस का रहता है और पाइमेक्रोलिमुस का खासकर वन परसेंट में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फॉर्मुलेशन जो है वो अवेलेबल होता है कि ये इसकी क्रीम अवेलेबल होती है और ये क्रीम भी डायरेक्टली सोराइसिस के ऊपर पेशेंट लगा सकता है। चौथा ऑप्शन है यहाँ पे टाजारोटिन के जेल का कि जो 0.05 परसेंट कॉन्सेंट्रेशन में यहाँ पे आप देख सकते हैं, या फिर उसका दूसरा वर्जन एक रहता है 0.1 परसेंट का, तो दोनों में से कोई भी एक जो है वो पेशेंट यहाँ पे चूज कर सकता है। तो ये 15 ग्राम में अवेलेबल है और उसका जो दूसरा फॉर्मुलेशन है वो भी 15 ग्राम में ही अवेलेबल होता है और ये डायरेक्टली जो है वो अफेक्टेड एरिया के ऊपर लगाई जाती है। पांचवा ऑप्शन है वो है एंथ्रालिन का। तो एंथ्रालिन के वन परसेंट के क्रीम अवेलेबल होते हैं यूएसपी के अकॉर्डिंग टू, मतलब कि यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू एंथ्रालिन का ये क्रीम बनाया जाता है। और दूसरा ऑप्शन है उसके अंदर एंथ्रालिन का ही एक डेरिवेटिव है कि जिसका नाम है कंपाउंड डायथ्रानोल ऑइंटमेंट, कि जिसका डेरोबिन करके यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जिसको यूएसवी फार्मास्यूटिकल्स जो बनाते हैं। तो ये भी डायरेक्टली पेशेंट जो वो लगा सकते हैं। तो एंथ्रालिन में दो ऑप्शन बनते हैं। फिर उसके अलावा भी जो कुछ दूसरे ऑप्शंस हम देखें कि अगर ये आगे वाली जो हमने अभी मेडिकेशन सीखी वो किसी को सूट नहीं हो रही या फिर उससे सोराइसिस ठीक नहीं हो रहा, तो आगे कुछ ऑप्शन है जैसे कि सैलिसिलिक एसिड का ऑप्शन बनता है, लाइट थेरापी का ऑप्शन बनता है ट्रीटमेंट में, और साइक्लोस्पोरिन के जो ओरली उसके टैबलेट्स आते हैं वो पेशेंट यूज़ करते हैं। फिर एलो एक्सट्रैक्ट जो होता है, मतलब कि एलोवेरा का जो एक्सट्रैक्ट होता है वो, और पांचवा हम देखें तो एसिट्रिटिन का एक ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एसिट्रिटिन के जो कैप्सूल्स के खासकर 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है कि जिसको जो है वो डॉक्टर के सलाह के अकॉर्डिंग ली जाती है, प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहती है ये। फिर साइक्लोस्पोरिन के 100 मिलीग्राम के जो है वो कैप्सूल्स खासकर अवेलेबल होते हैं कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं सोरिड हंड्रेड करके कि जब किसी का सीवियर सोराइसिस है तो सीवियर सोराइसिस के कंडीशन में ये दोनों मेडिकेशंस यूज़ की जाती है कि एक है ये एसिट्रेटिन के कैप्सूल्स की जब सीवियर हो चुका है सोराइसिस, और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है साइक्लोस्पोरिन का। फिर और लाइट थेरापी भी साथों साथ दी जाती है पेशेंट को कि जिससे स्किन जो है वो फिर से नॉर्मल हो सके। तो ऐसे ही सीखना है डिटेल में आपको किसी भी दवाइयों के बारे में या फिर किसी बीमारी के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर कि जैसे आज हमने यहाँ पे सोराइसिस के बारे में सीखा, ऐसे ही बहुत सारी मेडिसिन के बारे में आप सीख सकते हैं PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर कि जो डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है, तो ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, उसका STUDY MATERIAL आप एक्सेस कर सकते हैं। तो ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे, या फिर हमारी ऐप को जो है वो डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.